हेलो गाईज मैं धर्मेंद्र एक बार पिर से आप सभी के समक्षट एक स्वरचिफ कविदाई करूपस्तित हुआ हूं और मेरे कविदा का शिशक है मा आप सभी को सर्व विदित है कि मा जगकी जन्नी है मा के प्रेम से एक परिवार बनता है एक परिवार से एक समाज बनता है समाज से देश बनता है और देश से एक विश्व बन जाता है तो आपको मा की महिमा के बारे में पता हमारे बात से लगी गया होगा कि इसकी मा की महिमा कितनी है हम अपने शब्दों में कभी नहीं पूरो सकते जितना भी कहा जाए उतना कम है यह सराहनी ही नहीं अपितु अत्यंत अपरिशीम और अतुलनी है तो मैं अपनी कविदा को प्रारंभ करता हूँ और आप सभी से आशा नहीं बलकि विश्वास करता हूँ कि आप सभी को यह कविदा बहुत ही पसंद आएगी इसने हमई मा की ममता जीवन की जोट जगाती है जन्म मरण के पलपल में सबको विश्वास दिलाती है पलको तले बिछाकर आशु माने ही खुशाल किया अस्त व्यस्त जनजीवन को भी माने की सम्मान दिया माने सदा चार दे करके जग को शिष्टा चार दिया बे घर के होते भी माने जन्जन को घरद्वार दिया वसधा पर मा की माया है नभ में हर रूप समाया है सब जग की दुख निवारे नितू सर पे आचल की छाया है नव युग की नव युग्त लालिमा जैसा तूने प्यार दिया बे घर के होते भी माने जन्जन को घरद्वार दिया निज गौरों से निज जीवन में तूने विपदा का संधार किया इस देश धरम की खाति तूने अंग अंग करदार किया गिले बिष्टर पर सोकर के सुख तूने हमें सुलाया है छितिज पाताल धरा पर मा जीमों में रूप सुहाया है निज धारा से धारा को तूने बदल संचार दिया बे घर के होते भी मा ने जन जन को घरद्वार दिया निज विरह बेदना को तज करके मा हर दुख निवारे नी है धरती से अंबर्तक सच है मा मुत्ती के स्वामिली है तू सर्व व्यापि है सर्व जगत मा तेरा ही कुडगान रहे जन जन के नव जीवन में हर मा का दिप्ती मान रहे मा लली तलाली मा जैसा तूने जग को है परिवार दिया बे घर के होते भी मा ने जन जन को घरदवार दिया जन जन को घरदवार दिया एक अत्यंत विदारग घटना से आप सभी को परिशित करना चाहूंगा और यह आप सभी को बचाना चाहूंगा कि मा की मम्ता हमारे जीवन में कितना सक्षम है और कितना महत्व है मा का हमारे जीवन में एक विश्मित बड़ी घटना एक बिश्मित बड़ी खटना जिसे अनुदान कहते हैं किया जो राष्ट के हित में उसे बलिदान कहते हैं जो खुद का स्वत्व अपनी जन्म भूमी हेदु दे देते उसे पन्ना सिधाया के सरिस सम्मान कहते हैं खुद बलबेदी परचड़ करके मानों को उपहार दिया बेघर के होते भी माने जन्जन को घरदवार दिया था पूछा यक्षने यूकी युधिक्षिर से बड़ा है कौन? बड़ी है भूमी से फिर भी खड़ी है भूमी पर वहमोन युधिक्षिर कर्व से बोले जुधारण कर्व में करके रखे नौमास तक जीवित भला उससे बड़ा है कौन? सिध्ध हुआ करता है तथ्यों से माने परिवार किया बे घर के होते भी माने जन जन को घरदवार दिया क्या मन्दिर क्या मस्जित क्या गंगा की धार करे वह घर ही मन मन्दिर है जो माता की का सतकार करे यदि मा की ममता जन जन की नव जीवन से मिट जाएगी मत सोच मनुझ तू देखते रख मन देख ख्षतिज धर्क राएगी निज मान धर्म निज कर्म मनुझता से माने परिवार दिया बे घर के होते भी माने जन जन को घरद्वार दिया जन जन को खरत्वार दिया धन्यवाद